हमारे चैनल haunting tube को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं लेटेस्ट अपडेट्स पाने के लिए।
दोस्तों, हाल ही में मैंने दो हज़ार अठारह में रिलीज हुई suspiria मूवी देखी है। Let me put it straight कि ये मूवी थोड़ी वियर्ड है। ये फिल्म नाइनटीन सेवेंटी सेवन में रिलीज हुई suspiria फिल्म से इंस्पायर्ड है, लेकिन इन दोनों फिल्म्स की एंडिंग काफ़ी डिफरेंट है। suspiria फिल्म को क्लियरली समझ पाना थोड़ा चैलेंजिंग है क्योंकि ट्वेंटी एटीन में रिलीज होते हुए भी इस फिल्म की सेटिंग काफ़ी ओल्ड है, like early nineteen hundreds. I M D B पे suspiria फिल्म को मिले हैं six point eight stars out of ten, Rotten Tomatoes पे it's sixty six percent fresh और इस फिल्म की मेटाक्रिटिक स्कोर है सिक्सटी फोर आउट ऑफ हंड्रेड। तो आज की वीडियो में हम और आप मिलकर suspiria मूवी की कहानी जानते हुए इस फिल्म के कुछ रेफरेंसेस और डीपर मीनिंग्स पे बातें करेंगे। Now before I start this video, मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस फेस्टिव सीजन सेल में cashkaro आपके लिए कुछ अमेजिंग कैशबैक्स और डिस्काउंट्स लाया है जो कि आपको किसी भी ऑनलाइन वेबसाइट पर शॉपिंग करते वक्त मिलेगी, लाइक अमेजॉन, फ्लिपकार्ट एक्सेट्रा। और ये कैशबैक्स आपके इन वेबसाइट्स पे ऑलरेडी चल रही डील्स के अलावा मिलती है। इस ऑफर के बारे में और भी जानने के लिए मेक श्योर कि आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देख रहे हैं। So now with that said, let's roll the intro. तो फिल्म की कहानी नाइनटीन सेवेंटी सेवन में शुरू होती है, जहां हम व्यूअर्स एक पैट्रिसिया नामक लड़की को देख पाते हैं। पैट्रिसिया एक साइकोथेरेपिस्ट डॉक्टर क्लेम्परर को विजिट करती है, जहां वो विचेस वगैरह के बारे में बातें कर रही थी। पैट्रिसिया के हिसाब से विचेस ने उसके हेयर्स, आईज वगैरह को ले लिया है, जिस वजह से वो लोग उसे देख और सुन सकते हैं। She further ads कि उसके शरीर में मार्कोस को डाला जाएगा और इसके लिए उसे तैयार किया जा रहा है, although she does not want it. Doctor को ये बातें बस एक डिल्यूजन लगती है और पैट्रिसिया काफ़ी एब्रप्टली इस जगह को अनसेफ बोलकर यहाँ से चली जाती है। यहाँ सीन चेंज होकर सूजी नामक लड़की पे फोकस करती है, जो कि ओहायो से वेस्ट बर्लिन एक टैंज नामक डांस एकेडमी ज्वाइन करने आई थी। एकेडमी के लोग सूजी की ऑडिशन लेने में थोड़ा हेजिटेंट थे क्योंकि सूजी की डांस में किसी तरह की ट्रेनिंग नहीं थी, लेकिन एक बार जब सूजी डांस करना शुरू करती है तो everyone were blown away. Suzy की ऑडिशन देखने मिस ब्लैंक भी आती है, who herself was a very good dancer, और सूजी मिस ब्लैंक की एक बहुत बड़ी फैन थी। ऑडिशन के बाद मिस टैनर सूजी को बताती है कि उसकी सिलेक्शन हो गई है और वो इस एकेडमी में फ्री ऑफ कॉस्ट रह सकती है। इस बात से सूजी काफ़ी खुश थी क्योंकि उसके पास लिमिटेड पैसे थे और पैसा बचाना तो हर कोई चाहता है। लाइक अभी मोस्ट ऑफ the websites पे फेस्टिव सीजन सेल चल रही है और इस सेल में हम और आप ढेर सारी चीज़ें खरीदने ही वाले हैं, तो क्यों ना हम cashkaro की मदद से हर एक परचेज पे एक्स्ट्रा कैशबैक्स हासिल करके कुछ पैसा बचा लें।
इसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन में दिए फर्स्ट लिंक पे क्लिक करके cashkaro अकाउंट बनाना है, जिससे आपको इंस्टेंट पच्चीस रुपए का बोनस मिलेगा। अब cashkaro की होम पेज पे आपको अमेजॉन सर्च करके ऑरेंज बटन दबाना है एंड then आपको विजिट रिटेलर बटन को टैप करना है। ऐसा करते ही आप अमेजॉन की वेबसाइट पे पहुंच जाएंगे और इसके बाद आपको एकदम नॉर्मल तरीके से शॉपिंग करनी है जैसे आप हमेशा करते हैं। Once your purchase is done, आपके cashkaro के अर्निंग सेक्शन में चौबीस से बहत्तर आवर्स के अंदर कुछ कैशबैक आएगी, जिससे आप या तो अपने बैंक अकाउंट या फिर अमेजॉन गिफ्ट वाउचर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो देर किस बात की, जल्दी से cashkaro ऐप डाउनलोड करके make the most out of this festival sale season. Coming back to story, हम व्यूअर्स को पता चलता है कि सूजी को इस एकेडमी में पैट्रिसिया का कमरा दिया जा रहा था क्योंकि पैट्रिसिया कुछ दिनों से मिसिंग थी। तो अगली सीन में हम व्यूअर्स एक वोटिंग देख पाते हैं जिसमें ब्लैंक और मार्कोस कम्पीट कर रहे थे। इस वोटिंग में मार्कोस को थ्री एक्स्ट्रा वोट्स मिलती है और इस एकेडमी के मेंबर किसी रिचुअल के बारे में बातें कर रहे थे जिसमें पैट्रिसिया फेल हो गई थी। इन्हें अब एक न्यू कंटेंडर चाहिए था और इस सीन में हम व्यूअर्स थोड़ा बहुत समझ पाते हैं कि इस डांस एकेडमी को कुछ विचेस चला रही हैं जिन्हें किसी तरह के रिचुअल परफॉर्म करने के लिए एक बंदी चाहिए थी। तो नेक्स्ट डे सूजी की फर्स्ट डांस प्रैक्टिस थी और प्रैक्टिस के दौरान एक ओल्गा नाम की डांसर काफ़ी रोती और चिल्लाती है क्योंकि उसकी फ्रेंड पैट्रिसिया मिसिंग थी। ओल्गा इस एकेडमी को छोड़ने की ठान लेती है और कमरे से बाहर जाने से पहले वो ब्लैंक और बाकी एकेडमी मेंबर्स को विचेस बोलती है। ओल्गा के एब्रप्टली चले जाने से मिस ब्लैंक उसके पोजीशन पे किसी और को डांस करने बोलती है and Suzy opts for it. तो जब सूजी डांस करने आती है तो ब्लैंक उसके हैंड्स और लेग्स को प्रेस करती है एज if वो सूजी के अंदर कुछ ट्रांसफर कर रही हो। इसके बाद सूजी स्टार्ट्स डांसिंग और वो इन डांस स्टेप्स को परफेक्टली कर पा रही थी, जबकि दूसरे लोग इन स्टेप्स को तकरीबन दस महीने से प्रैक्टिस कर रहे थे। At the same time Olga, जो कि एकेडमी छोड़ के जा रही थी, वो सूजी के डांस मूव से काइंड ऑफ कंट्रोल होने लगती है। जैसे जैसे सूजी डांस कर रही थी, ओल्गा की शरीर अजीब तरह से बेंड होकर टूट रही थी और ओल्गा दर्द से चिल्ला रही थी। बाय the time सूजी का डांस खत्म होता है, ओल्गा का शरीर अजीब तरह से क्रम्बल हो चुका था, which was very hard to watch. इसके ठीक बाद एकेडमी की कुछ औरतें जो कि विचेस थी, ओल्गा को हुक में फंसाकर एक सीक्रेट डोर के थ्रू कहीं ले जाती है और इस पूरे सीन के दौरान ओल्गा जोर जोर से सांस ले रही थी। यहाँ सीन चेंज होकर डॉक्टर क्लेम्परर पे फोकस करती है, जिन्हें पैट्रिसिया की जर्नल मिलती है। इस जर्नल में पैट्रिसिया ने कुछ अजीब बातें लिखी थी, जैसे कि there was a mention of three mothers, academy के विचेस की नेम्स इत्यादि। क्लेम्परर को ये सब देखकर थोड़ा सस्पिशियस फील होता है and he calls up the police. वहीं एकेडमी में सूजी की दोस्ती एक सारा नाम की बंदी से हो गई थी और आगे की कुछ सीन्स में हम व्यूअर्स नोटिस करते हैं कि सूजी को वियर्ड ड्रीम्स आने लगे थे। इसके अगले दिन सूजी और सारा एकेडमी के ऑफिस में जाते हैं, जहां सारा ओल्गा के कुछ कॉन्टैक्ट्स निकालने की कोशिश कर रही थी।
At the same time academy में दो पुलिसमैन आते हैं और विचेस इन दोनों को बिविच करके इनके साथ अभद्र तरीके से खेल रही थी। ऑफिस रूम से सूजी इन विचेस को ऐसा करते देखती है, but she finds it funny. So next day Suzy dance करती है तो कोई उसे डांस फ्लोर के नीचे से फील कर रही थी। फील करने वाली औरत और कोई नहीं बल्कि मार्कोस थी और उन्हें सूजी चाहिए थी। मार्कोस के इस बात से Blanc was not very happy और वो मार्कोस के आइडियाज़ में ज़्यादा बिलीव नहीं कर रही थी। बट सिंस एकेडमी की ज़्यादा विचेस ने मार्कोस को वोट करके मेजॉरिटी दिलाया था, Blanc had no other choice than following her. Now before you ask me, let me tell you कि मार्कोस एक बहुत ही बूढ़ी विच थी जो कि मर रही थी। वो एक रिचुअल परफॉर्म करना चाहती थी ताकि एक यंग लड़की उसके सोल की वेसल बन सके। इन शॉर्ट, मार्कोस सूजी की बॉडी पे कब्जा करके अपनी लाइफ एक्सटेंड करना चाह रही थी। आगे के कुछ सीन्स में हम व्यूअर्स को पता चलता है कि सूजी को वियर्ड ड्रीम्स और कोई नहीं बल्कि ब्लैंक दिखा रही थी और ऐसी ही एक ड्रीम के दौरान सूजी चिल्लाती है, I know who I am. तो नेक्स्ट डे डांस रिहर्सल्स के दौरान ब्लैंक सूजी को जंप सिखा रही थी, लेकिन सूजी इन जंप्स को परफेक्टली नहीं कर पा रही थी। और फेलो डांसर कैरोलिन इन जंप्स को अच्छे से कर पा रही थी और ब्लैंक कैरोलिन को कुछ सेकंड्स तक घूरने के बाद सूजी की तरफ देखती है एज if वो कैरोलिन की जंप स्किल सूजी में ट्रांसफर कर रही हो। इसके ठीक बाद कैरोलिन काइंड ऑफ बेहोश होती है, which was very strange for everyone. दूसरी तरफ डॉक्टर क्लेम्परर पुलिस से इस एकेडमी की जानकारी लेने जाते हैं, लेकिन पुलिस वालों को तो इन विचेस ने बिविच कर दिया था और वो ऐसे बिहेव करते हैं मानो उन्हें कुछ हुआ ही नहीं है या फिर उन्हें कुछ पता ही नहीं है। इसके बाद डॉक्टर क्लेम्परर एकेडमी के पास जाते हैं जहां उनकी मुलाकात सारा से होती है। वो सारा को लंच पे ले जाते हैं जहां वो पेट्रीसिया की डायरी वगैरह दिखाते हैं। Doctor Klemperer was trying to prove कि डांस एकेडमी में कुछ तो उल्टी सीधी हरकतें होती है, लेकिन सारा इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं थी। Soon enough she leaves the place. Now back to academy, witches lunch करते हुए पैट्रिसिया के बारे में बातें कर रही थी कि कैसे पैट्रिसिया को वेसल बनाने की जजमेंट गलत थी जब इनमें से एक विच सीजर से खुद को स्टैब करके अपनी जान दे देती है। इस विच का नाम ग्रिफिथ था और मूवी के स्टार्ट से ही हम व्यूअर्स ग्रिफिथ को काइंड ऑफ सैड देखते थे। फिल्म में ये नहीं बताया गया है कि ग्रिफिथ ने ऐसा क्यों किया, लेकिन मेरा मानना है कि ग्रिफिथ के अंदर हमेशा एक गिल्ट फीलिंग थी क्योंकि ये विचेस अपने एकेडमी के स्टूडेंट्स के साथ बुरा बर्ताव कर रहे थे on the name of saving Marcos. ठीक उसी रात सारा एकेडमी में छानबीन करना शुरू करती है जब उसे मिरर वाले डांस रूम में एक हिडन डोर दिखता है। इस डोर के अंदर जाने पे सारा विचेस को चिल्लाते और चैंटिंग्स करते सुन लेती है, which was very scary for her. Sara यहाँ कई ऑकल्ट और विचक्राफ्ट से रिलेटेड चीज़ें देखती है और वो यहाँ से एक हुक लेके भागती है जो उसे एक शोकेस के पास मिलता है। नेक्स्ट डे सारा वापस से डॉक्टर क्लेम्परर से मिलती है और वो उन्हें सब कुछ बताती है। इसके बाद डॉक्टर क्लेम्परर सारा को पैट्रिसिया के बुक में लिखी बातों को समझाते हैं जहां तीन मदर्स का जिक्र था।
ये बात इलेवेंथ सेंचुरी की थी जब तीन सिस्टर्स ने ब्लैक सी के कोस्ट पे विचक्राफ्ट को क्रिएट किया था। आने वाले सालों में इन तीन सिस्टर्स ने दुनिया में कई जगह घूमकर ढेर सारा धन दौलत कमाया और ये तीनों जहां भी जाती थी वहां कई लोग मारे जाते थे। यही तीन सिस्टर्स आगे चल के तीन मदर्स कहलाई और इनके नाम थे number one Mother Suspiriorum who is the mother of sighs, number two Mother Tenebrarum the mother of darkness and number three Mother Lacrimarum the mother of tears. अब दोस्तों मार्कोस, जिसके लिए सारी विचेस वेसल ढूंढ रही थी, वो खुद को मदर सस्पीरियोरम बताती थी, जो कि इन तीनों मदर्स में सबसे वाइज और ओल्ड थी। यही वजह है कि एकेडमी के विचेस मार्कोस के फेवर में रहते थे और एकेडमी के अंदर कुछ इंटरनल ग्रुपिंग्स भी थी जहां कुछ विचेस ब्लैंक को सपोर्ट करती थी। इस पूरी स्टोरी को जान के सारा वाज शॉक्ड और वो यहाँ से वापस जाने की सोचती है, लेकिन दोस्तों इस पॉइंट पे सारा को ऐसा फील होता है मानो कोई उसे देख रहा है। तो इसके बाद पब्लिक डांस परफॉर्मेंस का दिन आता है जहां डॉक्टर क्लेम्परो भी इस एकेडमी में डांस देखने आते हैं। सभी लड़कियां परफॉर्मेंस के लिए रेडी हो रही थी, लेकिन सारा इनके बीच नहीं थी। दरअसल सारा वापस से इस एकेडमी के सीक्रेट रूम में गई थी ताकि वो पेट्रीसिया को खोज सके। यहाँ फाइनली सारा पेट्रीसिया को खोज पाती है, लेकिन दोस्तों पेट्रीसिया की बहुत ही बुरी हालत थी। आई I mean mean, वो ऐसी दिख रही थी मानो वो एक सड़ती हुई जिंदा लाश है। यहाँ एक अजीब सा क्रीचर भी सारा की तरफ आता है और सारा चिल्लाते हुए यहाँ से भागती है। हॉलवे में भागते वक्त ज़मीन पे कुछ होल्स क्रिएट होते हैं जिसके थ्रू गिरने से सारा की पैर टूट जाती है। तभी वहाँ इस एकेडमी की कुछ विचेस आती हैं और वो अपनी विचक्राफ्ट से सारा को काइंड ऑफ हिप्नोटाइज करके उसकी लेग्स हील कर देती है। मीनवाइल डांस परफॉर्मेंस शुरू हो चुकी थी और सारा इस डांस को ज्वाइन करके अपने मूव्स रोबोट्स की तरह परफॉर्म करती है as if she was possessed. ये डांस परफॉर्मेंस काफ़ी इंटेंस हो जाता है और यहाँ सारा और सूजी की आई कलर्स चेंज होकर ब्लू और ब्राउन हो जाती है। इस परफॉर्मेंस को देखकर ऐसा लग रहा था मानो ये किसी तरह की रिचुअलिस्टिक डांस है, लेकिन तभी अचानक सारा की पैर टूट जाती है जिससे सूजी भी अपनी परफॉर्मेंस रोक देती है। इस सीन को देखकर ऐसा लग रहा था मानो इन विचेस की रिचुअल कंप्लीट होते होते रह गई। तो उस रात ब्लैंक सूजी से मिलने जाती है और ये दोनों एक दूसरे से टेलीपैथिकली बातें करते हैं। इनके बातचीत के दौरान हम व्यूअर्स को ऐसा लगता है मानो सूजी को अपना मकसद पता है और वो इस रिचुअल के लिए एकदम तैयार है। ब्लैंक बोलती है कि सूजी को अपनी परफॉर्मेंस रोकनी नहीं चाहिए थी और इस सीन के दौरान हम समझ पाते हैं कि ब्लैंक के दिल में सूजी के लिए मैटरनल फीलिंग्स आने लग गई थी। ब्लैंक नो लॉन्गर वांटेड कि सूजी एक वेसल बने फॉर मार्कोस, लेकिन वो कुछ कर भी नहीं सकती थी। ऑल्दो she promises सूजी कि आज उसको किसी भी तरह की नाइटमेयर्स नहीं आएगी। यहाँ से सीन चेंज होकर डॉक्टर क्लेम्परर पे फोकस करती है जहाँ उन्हें अपनी वाइफ आंके दिखती है। दोस्तों डॉक्टर क्लेम्परो ने अपनी वाइफ आंके को एक होलोकास्ट के दौरान सालों पहले खो दिया था, यानी कि इस सीन में जो आंके दिख रही है वो बस विचेस द्वारा पैदा करी गई एक भ्रम थी ताकि डॉक्टर अपनी वाइफ की विजन्स के साथ साथ इस एकेडमी के पास आ जाएं।
एकेडमी के पास आते ही उनकी वाइफ गायब हो जाती है और वहाँ दो विचेस डॉक्टर को पकड़ के एकेडमी के अंदर ले जाती है, क्योंकि आज रात रिचुअल होने वाली थी। अब दोस्तों आप यहाँ पूछ सकते हैं कि रिचुअल में डॉक्टर का क्या काम, तो मैं आपको बता दूं कि ओल्ड रिचुअल्स में हमेशा एक विटनेस चाहिए होता था और इन विचेस ने डॉक्टर क्लेम्परर को ही अपना विटनेस चुना था। तो फाइनली रिचुअल शुरू होती है, जहां हम व्यूअर्स पहली बार बूढ़ी मार्कोस को देख पाते हैं, जो कि एकदम घिनौनी दिख रही थी। रिचुअल के प्लेस पे सूजी, ब्लैंक, विचेस और एकेडमी की बाकी डांसर्स नेकेड थी, जो कि पजेस स्टेट में दिख रहे थे। इन सब के बीच पैट्रिसिया, सारा और ओल्गा भी थी, जिनके बॉडी से खून ड्रेन करके प्रेजेंट किया जा रहा था। डॉक्टर क्लेम्परो को भी यहाँ रखा गया था ताकि वो इस पूरे रिचुअल को विटनेस कर सके। इस रिचुअल में मार्कोस को सूजी के बॉडी में डाला जाता है और सूजी इसके लिए रेडी थी, लेकिन दोस्तों ब्लैंक सूजी को प्रोटेक्ट करना चाहती थी और इसीलिए वो बार बार सूजी से पूछ रही थी कि if she is fully ready. Blank का कहना था कि अगर सूजी थोड़ा सा भी हिचकिचा रही है तो इस पूरे रिचुअल को रोका जा सकता है। इन बातों को सुनकर मार्कोस को काफ़ी गुस्सा आता है और वो ब्लैंक के सर को ऑलमोस्ट काट देती है। इसके बाद मार्कोस सूजी से अपनी बर्थ मदर को let go करने बोलती है ताकि मार्कोस उसकी बॉडी को ले ले। लेकिन दोस्तों यहाँ मूवी की सबसे बड़ी प्लॉट ट्विस्ट आती है। इस रिचुअल वाले रूम में एक ब्लैक एंटिटी आता है जो कि डेथ था और वो सूजी के सामने आकर झुकता है। डेथ को देख के मार्कोस वाज शॉक्ड और वो सूजी से पूछती है कि आखिर वो कौन है। तो इस पे सूजी का कहना था कि वो मदर सस्पीरियोरम है। जी हाँ दोस्तों, मार्कोस मदर सस्पीरियोरम नहीं थी, बल्कि वो सिर्फ एक स्ट्रॉन्ग विच थी जिसने दूसरे विचेस को अपने साइड पे रखा था। Suzy was the real incarnation of Mother Suspiriorum और उसके आदेश पे डेथ मार्कोस और उसके सभी फॉलोअर्स को एक एक करके मार डालता है। सूजी अपने चेस्ट को ओपन करते हुए मदर सस्पीरियोरम वाले फॉर्म में आती है और वो पैट्रिसिया, ओल्गा और सारा को मर्सी देती है in the form of death, क्योंकि वो तीनों इतनी सफरिंग्स के बाद डेथ ही चाहते थे। ये पूरी रिचुअल मार्कोस और उसके फॉलोअर्स की डेथ से खत्म होती है, which signifies the purification of the academy. तो नेक्स्ट मॉर्निंग किसी भी डांसर्स को कुछ याद नहीं था और डॉक्टर क्लेम्परर भी अपने घर वापस पहुंच चुके थे इन ए शॉक्ड स्टेट। सूजी या फिर मदर सस्पीरियोरम उन्हें विजिट करती है और वो बताती है कि उनकी वाइफ नाजीज द्वारा ऑलरेडी मारी जा चुकी है। वो डॉक्टर क्लेम्परर से अपोलोजाइज करती है for the behaviour of her daughters और फाइनली वो डॉक्टर की सारी मेमोरीज गायब कर देती है। मूवी यहीं पे खत्म हो जाती है। तो दोस्तों ये थी suspiria मूवी की कहानी और मुझे ये फिल्म काफ़ी अच्छी लगी। Now I am pretty sure कि अगर आप इस फिल्म को देखेंगे तो आपको शायद ये फिल्म थोड़ी स्लो और बोरिंग लगेगी, लेकिन ओवरऑल इस फिल्म की कहानी काफ़ी अच्छी है। अब जिन्हें अब तक इस फिल्म की कहानी को लेकर डाउट्स हैं उनके लिए मैं एकदम शॉर्ट में प्लॉट समरी दे दूंगा। So basically Tanz dance academy को विचेस चला रही थी और ये विचेस यंग डांसर्स को ट्रेन किया करती थी। इन विचेस की लीडर मार्कोस थी जो कि बहुत ओल्ड होने के कारण एक नई ह्यूमन बॉडी चाहती थी।
मार्कोस ने क्लेम किया था कि वो मदर सस्पीरियोरम है और वो सूजी के बॉडी को क्लेम करने वाली थी, लेकिन मूवी के लास्ट सीन में हमें पता चलता है कि सूजी ही मदर सस्पीरियोरम है और वो मार्कोस एंड उसके फॉलोअर्स को मार डालती है। अब दोस्तों अगर हम नाइनटीन सेवेंटी सेवन वाले suspiria मूवी की कहानी की बातें करते हैं तो उस मूवी की एंडिंग इस फिल्म से काफ़ी डिफरेंट थी। नाइनटीन सेवेंटी सेवन वाली फिल्म में मार्कोस सचमुच मदर सस्पीरियोरम ही थी और वहाँ हमें इस डांस एकेडमी की हिस्ट्री वगैरह भी बताई गई है। उस फिल्म की एंड में सूजी मार्कोस को मार पाती है, जिससे ये पूरी डांस एकेडमी गिर जाती है। Now if you all want, मैं आप सभी के लिए नाइनटीन सेवेंटी सेवन वाली suspiria और बाकी के मदर्स पे बनी movie Inferno the mother of tears की एक्सप्लेनेशन भी ले आऊँगा। So if you want those explanation आप मुझे नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताइए। Now coming back to this movie, यहाँ हम व्यूअर्स के मन में एक डाउट आती है कि क्या सूजी हमेशा से मदर सस्पीरियोरम थी या फिर वो इस एकेडमी में आकर मदर सस्पीरियोरम बनी। वेल, मेरा मानना है कि सूजी हमेशा से ही मदर सस्पीरियोरम थी, जस्ट that उसे ये बात रियलाइज़ नहीं हुई थी। एकेडमी आने के बाद सूजी इस बात को धीरे धीरे रियलाइज़ कर पाई और स्लोली वो अपनी पावर्स को भी समझ पाई। अगर आपको याद हो तो इस फिल्म में हमें सूजी के बचपन की कुछ क्लिप्स दिखाई गई है जहां वो हमेशा बर्लिन जाना चाहती थी। ऐसा इसीलिए क्योंकि वो मदर सस्पीरियोरम थी और वो टैंज एकेडमी में आना चाहती थी। इसके अलावा एक बार जब सूजी को नाइटमेयर्स आए थे तो वो चिल्लाती है कि I know who I am, which again represents कि सूजी इस बात को रियलाइज करने लगी थी कि वो खुद ही मदर सस्पीरियोरम है। इस फिल्म में कई हिस्टोरिक रेफरेंसेस हैं, लाइक नाजीज का जर्मन्स पे अत्याचार, बॉम्बिंग्स ऑफ बैंक्स, फ्लाइट्स का हाईजैक होना इत्यादि, और ये रेफरेंसेस रियल लाइफ इंसिडेंट से उठाए गए हैं। फिल्म में हमें एक फोटो फ्रेम की शॉट भी दिखती है which I think is a picture of mother. इस फिल्म के थ्रू आउट हमने सूजी के कैरेक्टर को ट्रांसफॉर्म होते देखा है, which represents कि वो खुद के पावर्स को स्लोली स्लोली सीख के रियलाइज कर रही थी। Now there are many more things जो कि मैं इस टॉपिक पे आपको बता सकता हूँ, लेकिन वो मैं अपनी आने वाली वीडियोस में कवर करूँगा। उन वीडियोस में आपको तीनों मदर्स की पूरी डिटेल्स मिलेगी, तो अगर आप उसे मिस करना नहीं चाहते तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को ज़रूर दबा दीजिएगा। जाने से पहले मैं आपको एक बार फिर से याद दिला दूं कि इस फेस्टिव सीजन सेल में आप cashkaro डॉट कॉम का इस्तेमाल करके ढेर सारे कैशबैक कमा सकते हैं। सो मेक श्योर कि आप डिस्क्रिप्शन में दी गई पहली लिंक पे क्लिक करके cashkaro का पूरा लाभ उठाएं। पीस।